हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। आपका अपने YouTube channel perfect English में स्वागत है। दोस्तों, हमने पहले noun के अपने पार्ट वन और पार्ट टू को कंप्लीट कर लिया था। आज हमारा noun का पार्ट थर्ड और अंतिम पार्ट है। दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए हम noun जेंडर से आज शुरू करते हैं। दोस्तों, जेंडर को चार भागों में बांटा जाता है। चार भाग कौन-कौन से होते हैं? ये होते हैं masculine gender, feminine gender, common gender और last is neuter gender. Masculine gender pulling, ऐसे noun जो मेल सेक्स को व्यक्त करते हैं मास्कुलिन जेंडर कहलाते हैं। जैसे tiger, power, violence, father, sun, summer, time, thunder. दोस्तों, जैसे ये होता है टाइगर, इसकी तो ये तो एक बार को पहचान पड़ जाती है, पर दोस्तों जैसे power, violence, father, sun, summer, time, thunder, ये इस ये वर्ड है, इसकी हम पहचान कैसे करेंगे? दोस्तों, इसकी पहचान इस टाइप से हम कर सकते हैं कि जो साहस को दिखाता है, साहस और ऊर्जा को दिखाता है, वहां पर हम यूज करते हैं मास्कुलिन जेंडर का। Are you getting student? इस इस टाइप से हम याद रख सकते हैं इसे। दोस्तों, आप इसके प्रॉपर नोट्स बनाते चलिएगा और एक बार वीडियो को वॉच और कर लेना, तो आपकी अच्छा समझ में आ जाएगा। और इसे पॉइंट टू पॉइंट नोट करते रहिएगा। और कोई किसी को कोई क्वेरी होगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं उसका सॉल्यूशन भेज दूंगा। नेक्स्ट इज फेमिनिन जेंडर, स्त्रीलिंग। ऐसे noun जो फीमेल सेक्स को व्यक्त करते हैं फेमिनिन जेंडर कहलाते हैं। जैसे tigress, women, lioness, mother, sister, peace और नेचर, अर्थ, गोडेस, ये फेमिनिन जेंडर होते हैं। दोस्तों, जैसे वर्ड होता है जैसे पीस, नेचर, अर्थ, गोडेस, इनकी हम पहचान कैसे रख सकते हैं? दोस्तों, इसके लिए मैं आपको अच्छा तरीका बताता हूं। जो शांत स्वभाव और धैर्य को दिखाता है वहां पर हम लगा वहां पर फेमिनिन जेंडर हो जाते हैं। दोस्तों, इसकी एक बार आप प्रैक्टिस कर लेना तो आपको ये और अच्छे से याद हो जाएगा।
Next is common gender, उभयलिंग। ऐसे noun जो स्त्री एवं पुरुष दोनों के लिए प्रयुक्त होते हैं कॉमन जेंडर कहलाते हैं। जैसे child, baby, teacher, servant, student, cousin, infant, thief and neighbour etcetera ETC. दोस्तों जो या तो मेल होते हैं या फीमेल होते हैं, वे होते हैं कॉमन जेंडर। और जैसे, जैसे हम चाइल्ड का एग्जाम्पल ले लेंगे, चाइल्ड बच्चा, बच्चे का ये नहीं पता होता ना कि लड़की है या लड़का है, बच्चे शब्द में जैसे होता है टीचर, लड़की भी हो सकती है लड़का भी हो सकता है, यानी लेडीज भी हो सकती है जेंट्स भी हो सकते हैं। Are you getting? Students में, स्टूडेंट में क्या होता है, स्टूडेंट लड़का भी हो सकता है लड़की भी हो सकती है। नेक्स्ट इज न्यूटर जेंडर, नपुंसक लिंग। ऐसे noun जो उन निर्जीव वस्तुओं को व्यक्त करते हैं जो न तो मेल है न ही फीमेल है, न्यूटर जेंडर कहलाते हैं। ज-, जैसे copy, book, room, paper, TV, box, ETC. जो ना तो मेल है, जैसे बुक, ना तो मेल है ना ही फीमेल है। Are you getting? Now rules for changing masculine noun to feminine noun. Rule first, कुछ केस यानी किस टाइप से मास्कुलिन जेंडर को फेमिनिन जेंडर में किन रूल्स के थ्रू बदल सकते हैं, ये रूल दिए हुए हैं। रूल फर्स्ट, कुछ केसेज में मास्कुलिन noun के बाद ई एस एस लगाने से फेमिनिन noun बनाया जा सकता है। जैसे मास्कुलिन जेंडर ऑथर लेखक, इसमें लास्ट में E S E double S लगा देंगे, ये ऑथर और E double S. Host, hostess, Jew, Jewesses. दोस्तों ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और ये वर्ड है, आप इसको एक बार प्रैक्टिस कर लेना तो और आपको अच्छे से याद हो जाएगा। और एक बार वीडियो को देख लेना तो आपको और अच्छे से याद हो जाएगा। और नोट्स बनाते चलिएगा, मैं, मैं आपसे बार-बार कह रहा हूँ, इससे चीज़ों को याद रखने में आसानी होगी। रूल सेकंड, रूल दो, कुछ केसेस में मास्कुलिन noun के अंतिम वोवेल एवं उसके पहले आने वाले कॉन्सोनेंट को हटाकर ई डबल एस जोड़ने से भी फेमिनिन noun बन जाता है। जैसे मास्कुलिन है एक्टर, एक्टर को इसमें ई डबल एस जोड़ देंगे, एक्ट्रेस ई डबल एस ये जोड़ दिया और आर इसे भी जोड़, इसे भी हटा दिया, ओ को हटा करके यहाँ पर आर के बाद में ई डबल एस जोड़ दिया है। दोस्तों ये आप इसका ये स्क्रीनशॉट ले लेना, ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको रिवाइज कर लेना आप इसका screenshot. Next is rule third, कुछ केसेस में मास्कुलिन noun के शब्दों में कुछ चेंज किया जाता है एवं अंत में ई डबल एस लगाने पर भी फेमिनिन noun बन जाता है। जैसे, जैसे ये होता है, ये दिया हुआ है एम्परर, एम्परर ये कैसे बनेगा? एम्परर का हो जाएगा empress. Next is governor, governor का हो जाएगा governess. Duke, duchess, god, goddess, master, mistress, sorcerer, sorceress, जादूगर, जादूगरनी। इसका दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लेना और इसे एक बार प्रैक्टिस कर लेना। नेक्स्ट इज रूल थर्ड, कुछ केसेज में कंपाउंड मास्कुलिन noun के फर्स्ट एवं अथवा सेकंड शब्द में कुछ परिवर्तन किए जाता है। जैसे मैन सर्वेंट का हो जाएगा maid servant. Next is washerman, washer women. ये दोस्तों या तो इसमें फर्स्ट में बदला जाएगा या सेकंड में। आप दोस्तों इसका ये स्क्रीनशॉट ले लेना। और दोस्तों इसका हम एक बेसिक सा मैं आपको रूल बता देता हूँ या याद रखने की एक ट्रिक बता देता हूँ कि किस तरह से हमें पता चल पाएगा कि कौन से वर्ड में चेंज होगा। जैसे ये इस दोस्तों, जैसे इस बच्चों जैसे दिया हुआ है मैन सर्वेंट और इसमें मैन का मेड कर दिया। आर यू गेटिंग? तो इसमें हमें पता लगाना है कि किसमें परिवर्तन होगा। तो इसमें इसका मैन का कर दिया मेड। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि सर्वेंट में तो चेंज नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसका तो कुछ मीन्स होता नहीं है, हम तो जेंडर में ही तो करेंगे ना, तो मैन का इसलिए हमने मेड कर दिया। और नेक्स्ट इज वॉशरमैन, वॉशरमैन में वॉशर तो वो ही रहेगा, तो हमें तो जेंडर में चेंज करना होता है, तो इसका हमने कर दिया वॉशर वुमेन, मैन का ही तो वुमेन होता है ना, है ना। आर यू गेटिंग? वॉशर का क्या करेंगे, वॉशर तो हो नहीं सकता है। नेक्स्ट इज बक रैबिट, रैबिट तो वही रहेगा। Are you getting? But male female का ही तो करना होता है ना, तो इसलिए बक कटोई कर दिया। इसे एक बार आप स्क्रीनशॉट लेकर के इसकी प्रैक्टिस कर लेना। Are you getting students?
Next is rule five. Rule five is there. Foreign words एवं अन्य विविध शब्दों के मास्कुलिन एवं फेमिनिन जेंडर नीचे दिए गए हैं। इनको किसी विशेष नियम के तहत परिवर्तित नहीं करते हैं। जैसे एज एडमिनिस्ट्रेटर, इसका हो जाता है एडमिनिस्ट्रेटिक्स, ट्रेट्रिक्स, एग्जीक्यूटर, एग्जीक्यूट्रिक्स, लेड, लेस। ये वर्ड है, इन्हें आप याद कर लेना। ये वर्ड है दोस्तों, ये इनकी आप प्रैक्टिस कर लेना, ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये सारे वर्ड्स हैं। Next is noun number, singular plural. ये क्या होता है? सिंगुलर noun दोस्तों किसे बोलते हैं? सिंगुलर noun, इससे किसी व्यक्ति, एक स्थान या किसी एक वस्तु का बोध होता है। जैसे बॉय, गर्ल, टेबल, इस ये एक वचन होते हैं। Next is plural, plural noun, इससे एक से अधिक व्यक्ति, स्थान या वस्तुओं का बोध होता है, इसे बोलते हैं प्लूरल noun. जैसे cities, boys, girls. Changing singular to plural some rules. Singular से प्लूरल में कैसे चेंज किया जाता है, ये कुछ रूल दिए हुए हैं। रूल फर्स्ट, कुछ noun के अंत में एस लगाने से वह प्लूरल बन जाता है, जैसे boy, girl, kite, telephone, ETC. ये ऐसे वर्ड हैं जिनके लास्ट में केवल एस लगाने से ही प्लूरल बन जाएगा। Next is rule second. Rule second क्या कहता है दोस्तों? जिन noun के अंत में S, double S, C H, S H, Z या एक्स आता है, उनका प्लूरल noun बनाने के लिए अंत में ई एस जोड़ दिया जाता है। जैसे बस में एस आया ना लास्ट में, तो इसमें ई एस जोड़ दिया। नेक्स्ट इज वॉच, इसमें सी एच आया तो इसमें भी ई एस जोड़ दिया। नेक्स्ट इज डबल एस, ये है ना डबल एस, तो यहाँ भी ई एस जोड़ दिया। आर यू गेटिंग? और ये एक्स है, यहाँ एक्स आया है, यहाँ भी ई एस जोड़ दिया है।
इसे हम प्रैक्टिस कर लेंगे एक बार और इसका हम किस तरह से इसमें ऐसा लगता है हमें ये सारे वर्ड से जैसे एस की साउंडिंग हिसिंग साउंडिंग आ रही हो। Are you getting? In words को एक बार रिवाइज कर लेना आप। ये कुछ वर्ड्स ये, ये यहाँ दिए हुए हैं जैसे टैक्स, बॉक्स, डिश, कोच। कुछ इससे कुछ एक्सेप्शन एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे स्टमक, इसे स्टमच नहीं बोलते हैं दोस्तों, इसे बोलते हैं स्टमक। तो इसमें ये क्या की साउंड निकालता है, तो इसमें ई एस नहीं लगाते हैं, इसमें खाली एस लगा देते हैं। नेक्स्ट इज लोकस, इसे loci, radius, radii, ox, oxen. Next is rule third. Rule third में क्या होता है, कुछ noun के अंत में ओ आता है एवं इससे पूर्व कोई व्यंजन हो तो उसका प्लूरल बनाने के लिए noun के अंत में ई एस लगाते हैं। जैसे दोस्तों इसमें हीरो, हीरो ओ आया है लास्ट में और इससे पहले एक व्यंजन है आर, तो इसे इसमें लास्ट में लगा देंगे ई एस। ये वर्ड्स हैं, ये इनकी आप प्रैक्टिस कर लेना। इसमें भी कुछ एक्सेप्ट, इसका मीन्स होता है एक्सेप्शंस का मीन्स होता है अपवाद। Are you getting? इसमें अपवाद क्या है, जैसे होता है डायनेमो, जैसे डायनेमो वर्ड है, डायनेमो में ओ आया है और इससे पहले कॉन्सोनेंट भी है, परंतु हम यहाँ पर, यहाँ पर ई एस नहीं लगाएंगे, खाली एस लगा देंगे। ये वर्ड है दोस्तों, ये छह वर्ड हैं, ये six words are there, you can learn them by taking screenshot. Next is rule four. यदि किसी noun के अंत में डबल वोवेल लगे हुए हों तो उनका प्लूरल बनाने के लिए इसके अंत में एस लगा दिया जाता है। जैसे बी, ये डबल noun है, ई ई, तो इसमें खाली ऐसे ही एस लगा देंगे। ट्री, ट्रीज, ये वर्ड है, ये आप इसे प्रैक्टिस कर लेना। Next is rule five. Rule five क्या कहता है दोस्तों? रूल फाइव कहता है यदि noun के अंत में बाई आए एवं बाई से पूर्व कोई व्यंजन आता है तो बाई की जगह आई ई एस लगाने से उसका प्लूरल बन जाता है। जैसे ये आया है क्राई, बाई आया है, इससे पहले कॉन्सोनेंट है तो इसमें क्या लगा देंगे, आई ई एस लगा देंगे, बाई को हटा करके आई ई एस। जैसे कंट्री है, बाई हटा दिया I E S, family by हटा दिया आई ई एस। ये, ये वर्ड है दोस्तों, इन्हें हम प्रैक्टिस कर लेंगे। Next is, next is rule six. Rule six का हमारा क्या कहता है, यदि noun के अंत में बाई आए, यदि, यदि noun के अंत में बाई आए एवं बाई से पूर्व कोई वोवेल आता है, आता हो तो एस लगाने से उसका प्लूरल बन जाता है। देखो दोस्तों, ये बाई आया है के ई बाई की, इससे पहले वोवेल है, बट हम खाली एस लगा करके ही प्लूरल बना देंगे। डंकी, डंकीज, इसमें भी डायरेक्ट एस लगा देंगे बाई के बाद। ये eight words are there, you can learn. Next is rule six. Rule six, sorry rule seven. Rule seven हमारा क्या कहता है, यदि noun के अंत में एफ या एफ ई आए तो प्लूरल बनाने के लिए एफ या एफ ई को हटाकर वी ई एस लगाते हैं। जैसे यदि एफ है या एफ ई है दोस्तों बच्चों, तो उसमें एफ हटा करके हमें वी ई एस लगाते हैं, जैसे काल्फ, तो इसमें एफ हटा दिया, वी ई एस लगा दिया। ये, ये वर्ड्स हैं, ये दिए हुए हैं, इसकी हम प्रैक्टिस कर लेंगे। जैसे ये होता है loaf, loaves, knife, knives. Knife तो आपने पढ़ा भी होगा शायद। नेक्स्ट इज रूल, इसके कुछ अपवाद भी हैं दोस्तों, एक्सेप्शंस भी हैं। जैसे होता है बिलीफ, एफ दिया हुआ है लास्ट में मगर वी ई एस नहीं लगाया है, इसमें क्या कर दिया, डायरेक्ट एस लगा दिया। जैसे होता है क्लिफ, क्लिप्स, ड्राफ्ट, ड्राफ्ट, इसमें डायरेक्ट लगा दिया। दोस्तों इन वर्ड्स की आप प्रैक्टिस कर लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो दोस्तों।
Next is rule eight. Rule eight में क्या है? कंपाउंड noun में मुख्य शब्द के साथ एस लगाने से उसका प्लूरल बन जाता है। जैसे होता है ब्रदर इन लो, इसका प्लूरल कैसे बना देंगे? Brothers in law. Bedroom, bedroom का क्या कर देंगे? बेडरूम्स हो जाएगा। फिर है commanders, commander in chief, commanders in chief. इसमें मुख्य शब्द का हमें कैसे पता चलता है दोस्तों? जैसे ब्रदर है, brother in law, brother, brothers in law हो जाएगा। जैसे हम बोलेंगे सिस्टर इन लो, तो इसका कर देंगे सिस्टर्स इन लो। तो दोस्तों देखो, हम देखते हैं कि इन लो, इन लो शब्द तो एक सही है और room, room sorry bed, bed शब्द भी एक सही रहेगा, परंतु दोस्तों रूम शब्द हमारा हो जाएगा मुख्य। जो शब्द एक सा रहता है वो तो होता है हमारा सामान्य वर्ड, उसमें तो ऐसी नहीं लग के प्लूरल नहीं बनता है, परंतु जो वर्ड हमारा चेंज हो सकता है उसमें लगाते हैं हम, वो हमारा होता है मुख्य वर्ड। ये कुछ इसमें वर्ड्स दिए हुए हैं, ये इसकी हम प्रैक्टिस कर लेंगे दोस्तों। ये हमारे, ये हमारे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इसकी हम प्रैक्टिस कर लेंगे। ये वर्ड कुछ ये नीचे भी है, ये इसका स्क्रीनशॉट आप ले लेना। Next is rule nine. Rule nine हमारा क्या कहता है? निम्न नाउन्स ऐसे हैं जिनका प्लूरल बनाने के लिए इनसाइड वॉवेल्स में परिवर्तन करते हैं, यानी कि जिसमें लास्ट में परिवर्तन नहीं करते हैं उनके बीच में परिवर्तन करते हैं। जैसे एक वर्ड है मैन, मैन के बीच में ए हटा करके ई लगाया जाता है। नेक्स्ट इज फूड, फूड में डबल ओ हटा करके ई डबल ई लगाया जाता है। Next is mice, mice mouse, sorry mouse का हो जाता है माइस हो जाता है। गूज, गीज, ये वर्ड है। आप दोस्तों इसकी प्रैक्टिस कर लेना, ये वर्ड है, इसकी प्रैक्टिस कर लेना। Next is rule ten. Rule ten हमारा क्या कहता है? निम्नलिखित नाउन्स ऐसे हैं जिनका प्लूरल बनाने के लिए ई एन जोड़ते हैं, ई एन जोड़ते हैं। जैसे है सिंगुलर होता है चाइल्ड, चाइल्ड में जोड़ते हैं E N, R E N children, ox oxen, E N. Next is rule eleven. Rule eleven हमारा क्या कहता है? कुछ नाउन्स के दो तरह के प्लूरल बनते हैं जिनका अर्थ भी अलग होता है। जैसे जैसे होता है ब्रदर, ब्रदर्स का होता है, एक तो होता है ब्रदर का ब्रदर्स और एक होता है ब्रेदरन। ब्रदर होता है sons of the same parents, members of a society, community और ए रिलीजियस ग्रुप। जो सगा भाई होता है वहां तो लगता है ब्रदर्स, परंतु जैसे कोई किसी धर्म का भाई है तो उसे बोलते हैं brethren. Next is cloth. Cloth क्या होता है? क्लोथ मीन्स होता है कपड़े। अनस्टिच्ड क्लोथ, जो कपड़े बिना सिले होते हैं उसमें तो एस सॉरी ई नहीं लगता है, क्लोथ्स हो जाता है डायरेक्ट। और जो सिले हुए कपड़े होते हैं स्टिच्ड क्लोथ गारमेंट्स, वहां लगता है ई एस लगता है। नेक्स्ट इज डाई। डाई का क्या होता है? डाई में अगर हम यदि हम ई एस लगा देते हैं, डाई मीन्स वैसे तो मरना होता है, तो इसका होता है डाई, डाइज मीन्स होता है सॉरी डाइज होता है stamps used for printing and coining, जो छपाई के लिए यूज करते हैं उसे बोलते हैं डाइज। नेक्स्ट है डाइस, ये होता है small cubes used in games, जो क्यूब होता है ना वर्ग, डाइस, जैसे लूडो की गोटी होती है दोस्तों, उसे बोलते हैं हम डाइस। आर यू गेटिंग? इसे डाइस को हिंदी में पासा बोलते हैं वैसे तो। नेक्स्ट इज इंडेक्स। इंडेक्स का होता है इंडेक्सेज। ये क्या होता है? इंडेक्स होता है सूची किसी चीज की। तो इंडेक्सेज क्या होता है? Tables of contents in a book, जो एक बुक में कंटेंट दिया हुआ रहता है शुरू में ही, हमें सूची दे देते हैं ना सारे चैप्टर्स की, उसे बोलते हैं इंडेक्सेज। और इंडिसेज क्या होता है? Science used in algebra. Algebra में जो, जो सिंबल यूज होते हैं उसे बोलते हैं इंडिसेज। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट कुछ, next is some typical plural nouns number. कुछ टिपिकल हैं, जैसे होता है ए लैटिन वर्ड्स, लैटिन के कुछ शब्द जिनके अंत में यूएम आता है, एक वचन होते हैं, इनको प्लूरल बनाने के लिए यूएम को हटाकर ए लगाया जाता है। जैसे इन ब-, ये वर्ड्स ऐसे जैसे होता है डेटम, डेटम, इसके अंत में आता है यू एम, यू एम को हटा करके अगर हम ए लगा दें तो हमारा प्लूरल बन जाता है। ओवम, ओवा, एजेंडम मीन्स होता है कार्यसूची, agenda, dictum, dicta, memorandum, memoranda, stratum, strata. ये कुछ वर्ड्स हैं इस-, दोस्तों, इसको आप दो से तीन बार प्रैक्टिस कर लेना तो आपको ये अच्छे से याद हो जाएंगे। ये here is also important, Latin के ये इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों ये वर्ड्स। लैटिन के निम्न शब्दों पर ध्यान दें, इन शब्दों के पीछे यूएम आता है लेकिन इनके प्लूरल बनाने हेतु पीछे एस लगाया जाता है। इसमें यूएम आता है दोस्तों, परंतु लास्ट में एस लगाते हैं, लगा देते हैं। जैसे होता है एसाइलम, मीन्स होता है आश्रम, एसाइलम्स, एस लगा देते हैं लास्ट में। Museum, museums, premium, premiums, forum, forums, pendulum, pendulums. दोस्तों ये ऐसे वर्ड हैं, इनके लास्ट में एस लगा देते हैं। नेक्स्ट इज नंबर बी, कुछ लैटिन वर्ड्स के अंत में यूएस आता है, इनका प्लूरल यूएस को आई के बदलकर बनाया जाता है। जैसे इसमें लास्ट में यूएस आता है, जैसे होता है रेडियस, इसमें लास्ट में आई लगा देते हैं, यूएस को हटा देते हैं और आई लगा देते हैं, जैसे होता है ready. Next is syllabus, S by double L A B U S, तो इसका हम बना देंगे S by double L A B I, यहाँ पर बी के बाद में यू हटा, यू एस हटा दिया और आई लगा दिया। Are you getting? Next is number C, कुछ ग्रीक शब्दों के अंत में आई एस आता है, इनका प्लूरल आई एस को ई एस में बदलकर बनाया जाता है। जैसे सिंगुलर में है एनालिसिस, एनालिसिस में ये कैसे होता है, आई एस को हटा दिया जाता है और ई एस में बदल दिया जाता है, यानी कि ई का केवल क्या कर दिया जाता है, आई सॉरी आई का कर दिया जाता है ई। क्राइसिस, आई का कर दिया ई। आर यू गेटिंग? ये वर्ड्स हैं, आप इनको प्रैक्टिस कर लेना, ये वर्ड्स हैं दोस्तों। Next is number D. Number D में क्या होता है, कुछ ग्रीक शब्दों के अंत में ओ एन आता है, इनका प्लूरल ओ एन को ए में बदलने से बनता है। जैसे फिनोमिनन, फिनोमिनन में ओ एन आया है लास्ट में, इस ओ एन को हटा करके हम कर देंगे ए, फिनोमिनन का हो जाता है फिनोमिना। नेक्स्ट इज क्राइटेरियन, इसका हो जाएगा क्राइटेरिया, ओ एन को हटा करके ए लगा दिया। Next is E, next is number E. अन्य कई नाउन्स के प्लूरल निम्न प्रकार बनते हैं। सिंगुलर, इफ, इफ का प्लूरल कैसे बनेगा? एस लगा देंगे डायरेक्ट। ये बर्ड्स हैं। टी, टी का कैसे बनता है दोस्तों? टी में एपोस्ट्रोफी लगा करके एस एस लग जाता है डायरेक्ट, तो ये हो जाता है, ये प्लूरल बन जाता है। आर यू गेटिंग? ये इसकी हम प्रैक्टिस कर लेंगे दोस्तों, इसको आप आशा करता हूँ आप इसको नोट करते हुए चल रहे होंगे, जिससे आपको रिवाइज करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। Are you getting? Number next is number F. कुछ नाउन्स के सिंगुलर एवं प्लूरल फॉर्म्स के अर्थ पूर्णतया अलग होते हैं, अतः इनका प्रयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए। जैसे एयर मीन्स होता है हवा, बट इसमें अगर हम एस लगा देते हैं, एयर्स कर देते हैं, तो ये होता है दिखावटी व्यवहार। Are you getting? Next is return means होता है वापसी, रिटर्न्स होता है आय का हिसाब। नेक्स्ट इज आयरन मीन्स लोहा, आयरन मीन्स होता है जंजीरें। दोस्तों आप इसको रिवाइज कर लेना। आर यू गेटिंग? इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और इसको नोट करते हुए चलना। Next is number next G. कुछ नाउन्स का सिंगुलर फॉर्म में एक अर्थ होता है, परंतु प्लूरल फॉर्म में एक से अधिक। जैसे होता है दोस्तों कस्टम मीन्स होता है रिवाज, और अगर अगर हम इसका प्लूरल बनाएंगे, प्लूरल फॉर्म में एस लगा देंगे तो ये होता है, हो जाता है रिवाज भी होता है इसका मीन्स, और इसका मीन्स सीमा शुल्क भी होता है। मैनर मीन्स तरीका होता है, मैनर्स मीन्स होता है, है तरीके या शिष्टाचार। मैनर्स मीन्स शिष्टाचार आप जानते भी होंगे दोस्तों। पेन मीन्स होता है दर्द, पेन्ज मीन्स होता है दर्द या अथक प्रयास। क्वार्टर मीन्स होता है एक चौथाई, क्वार्टर्स मीन्स एक चौथाई होता है और क्वार्टर्स मीन्स होता है आवास। नेक्स्ट लेटर, अक्षर चिट्ठी, और लेटर्स मीन्स अक्षर चिट्ठी भी होता है और साहित्य भी होता है letters means. Are you getting?
Next is noun of apostrophe, यानी एपोस्ट्रोफी क्या होता है। नंबर ए, एपोस्ट्रोफी का प्रयोग पजेसिव केस के लिए निम्न स्थिति में ही करना उचित है, जैसे जीवित वस्तु, जीवित वस्तु जैसे मोहन जीवित वस्तु है तो यहाँ पर भी एस लगाया जाता है, जैसे और निर्जीव के साथ लगाया जाता है ऑफ, बट निर्जीव के साथ में यहाँ पर दिया है अपोस्ट्रोफी एस दिया है, परंतु इसका कुछ, अ, स्पेसी, स्पे, स्पेशल रूल होता है, जैसे मानवीकरण पर्सनिफिकेशन किया जाता है, निर्जीव का पर्सनिफिकेशन, यानी कि जैसे निर्जीव को सजीव के रूप में दिखाया जाता है, जैसे सन्स फ्यूरी, सूर्य का गुस्सा, नेचर्स लव, प्रकृति का प्रेम, है ना। प्रेम तो दोस्तों जो जीवित होता है वो ही करता है ना, तो बट नेचर को ही लव के साथ कनेक्ट कर दिया तो ये इसका पर्सनिफिकेशन हो गया है, तो यहाँ पर इसलिए इसके साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया है। Are you getting? Number next is third, समय तथा समय भार एवं जगह संबंधित नाउन्स के साथ, जैसे समय होगा, भार होगा या जगह होगा, वहां पर एस लगाया जाता है। और दोस्तों ये इन वर्ड्स को हम एक याद करने का क्या तरीका है, जो मेरा, जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ दोस्तों, इस ट्रिक में आप जैसे समय होता है, भार होता है, जगह होता है, आर यू गेटिंग, ये कहीं ना कहीं उत्साह और साहस को दिखाते हैं, से हम इसे कनेक्ट करके इसे हम इसमें, अ, सजीव में डाल सकते हैं। जैसे है कुछ सम्मानजनक नाउन्स के साथ, जैसे कोई सम्मानजनक चीज होती है, जैसे कोर्ट्स ऑर्डर, कोर्ट का ऑर्डर, तो ये बड़ी चीजें हैं, तो इनके साथ भी इन्हें भी याद रख सकते हैं। Next is at duties call, are you getting, जैसे ड्यूटी मीन्स होता है कर्तव्य। नेक्स्ट इज नंबर फाइव, कुछ फ्रेजेज के साथ, कुछ फ्रेज होती है जैसे एट वंस बिट्स एंड, बुद्धि समाप्त होना। Next is at stones throw, थोड़ी ही दूरी पर, ये फ्रेजेज हैं, इनके साथ अपोस्ट्रोफी एस लगता है। नंबर सिक्स इज भौगोलिक पिंड के साथ, अर्थ एटमॉस्फेयर, प्रकृति का, धरती का वातावरण।
Number next is B, यदि प्लूरल शब्द का अंतिम अक्षर एस हो, एस है तो अपोस्ट्रोफी का प्रयोग करते समय एस नहीं लगाते हैं, केवल अपोस्ट्रोफी का प्रयोग ही करते हैं, केवल अपोस्ट्रोफी चिन्ह का प्रयोग करेंगे, अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाते हैं अगर यदि प्लूरल है। जैसे होता है, जैसे हम first word is boys college, boys में एस तो ऑलरेडी लगा हुआ है क्योंकि ये प्लूरल है, परंतु इसमें हम एस नहीं लगा करके खाली अपोस्ट्रोफी सिंबल लगा देंगे, चिन्ह लगा देंगे, जैसे ये है मार्क लगा देंगे खाली। Are you getting? Next is C, जब noun सिस्कार ध्वनि हिसिंग साउंड से खत्म हो में भी एस अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगता है। फॉर पीस सेक, जैसे ये होता है ना पीस, पीस कैसा वर्ड है, पीस में ऐसा लग रहा है ना कि जैसे एस आया हो लास्ट में, तो इसमें भी अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाया खाली। और जैसे ये है कंसाइंस, कंसाइंस ये वर्ड है, तो कंसाइंस में भी खाली अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगेगा, खाली अपोस्ट्रोफी चिन्ह लगेगा। Are you getting? ये वर्ड्स हैं Jesus sakes, God sake, God's sake, परंतु ये नोट करने के लिए है, ये इसमें अपोस्ट्रोफी एस दिया लगेगा दोस्त दोस्तों। Next is number D. Number D क्या कहता है? Possessive pronoun his, hers, yours, ours, theirs के साथ अपोस्ट्रोफी नहीं लगाते हैं। जैसे योर्स फेथफुली, योर्स ट्रूली, इनके साथ अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाते हैं। दोस्तों आपने ये कहाँ देखा होगा, जैसे एप्लीकेशन वगैरह लिखते हैं तो उसमें आपने देखा होगा, ये कॉमन एरर में आ जाता है कभी-कभी, इसको आप ध्यान रखेंगे। Next is number E. Number E क्या कहता है? निम्न टाइटल्स के साथ अपोस्ट्रोफी अंतिम शब्द के साथ ही लगाते हैं, जैसे commanders in chief, chief's orders, my sons, my son in law's sister. Number F, निम्न वस्तु के साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं करते हैं, ऑफ का प्रयोग करते हैं। निर्जीव वस्तु के साथ, सॉरी निर्जीव वस्तु के साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं करते हैं, ऑफ का प्रयोग करते हैं। जैसे टेबल्स लेग, टेबल कोई सजीव वस्तु तो है नहीं, टेबल तो निर्जीव होती है ना, तो अपोस्ट्रोफी एस नहीं लगेगा यहाँ पर भी, लेग ऑफ टेबल।
कुर्सी, सॉरी, मेज की टांग। इस तरह से ऑफ मिस का होता है और अपोस्ट्रोफी मिस भी का होता है। Are you getting? Number G is double apostrophe का प्रयोग न करें। जैसे double apostrophe my wife's secretary mother has expired, ये डबल अपोस्ट्रोफी है ना, ये नहीं लगाएंगे दोस्तों। इसकी जगह पर हम क्या कर देंगे, the mother of my wife's secretary his has expired. ये सजीव सजीव है ना दोनों, परंतु डबल नहीं लगता है, एक हमें ऑफ करना होता है। Are you getting? इसे हम देख लेंगे। Next is number H. Number H में क्या होगा? नंबर एच में anybody, nobody, everybody, somebody, anyone, someone, no one, everyone के साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जाता है। ये वर्ड है, ये इन्होंने उदाहरण दिए हैं। जैसे everyone's concern is no one's concern, ये यहाँ पर अपोस्ट्रोफी एस लगेगा। यदि ये नेक्स्ट नीचे दिया है, यदि इनके बाद एल्स का प्रयोग हो तो अपोस्ट्रोफी को एल्स के साथ लगाते हैं। जैसे ये है ना, एल्स दिया हुआ है तो एल्स के बाद लगाएंगे अपोस्ट्रोफी एस, ना कि सॉरी, ना कि एनीबॉडी के बाद, इन्होंने तुरंत बाद नहीं लगाया, यहाँ पे एल्स के बाद लगाया है। Are you getting? यह ये लिखा हुआ भी है बाद में, ये लास्ट में नोट लिखा हुआ है। दोस्तों आज के सेशन में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको हमारा ये सेशन अच्छा लगा होगा। आज हमारा noun का टॉपिक समाप्त हो गया है। दोस्तों, स्टूडेंट्स, बच्चों, अगर आपकी कोई क्वेरी हो, कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको क्वेरी का आंसर जरूर दूंगा। दोस्तों आपको अगर हमारे ये सेशन अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you दोस्तों।